तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। जैसा कि कल उर्दू सब्जेक्ट का एग्जाम है, जितने भी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थी हैं आप लोग भी रेडी हो जाइए। और आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के रोशनी के बुक का 25 ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं ना, जो आप लोगों के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, यानी कि टॉप ये 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आप लोग के एग्जाम में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन। बहुत ही मेहनत और मुशक्क़त के साथ ये जो है ना 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है टेंथ क्लास के रोशनी के बुक का। क्योंकि आप लोग सोच रहे होंगे कि मैम तो दरख्शा का बुक का कंप्लीट करा चुकी हैं ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव, यहाँ तक कि उर्दू ग्रामर भी कंप्लीट करा चुकी हैं, उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी कंप्लीट करा चुकी हैं, लेकिन रोशनी के बुक का क्या मैम, क्या हम लोग रोशनी के बुक का क्वेश्चन छोड़कर आ जाएंगे? तो जवाब है नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा मैं कभी होने दूंगी? इसी चीज़ को तो ध्यान में रखते हुए मैं 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार की हूँ। ये टॉप 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मस्ट वीवीआई, जो आप लोग के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। और आप लोगों का जो कल उर्दू का एग्ज़ाम होने वाला है ना, उसमें इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मतलब इसी क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्ज़ाम में, कल के एग्ज़ाम में क्वेश्चन रहेंगे। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। तो कल उर्दू का एग्ज़ाम है, आज आप लोग को क्या क्या करके जाना है ये तो ऑलरेडी मैं सुबह वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, यानी कि आज ही जो सुबह ग्यारह बजे वीडियो अपलोड हुआ है उसमें मैं आप लोग को पूरा स्ट्रेटेजी बताई हूँ कि कल उर्दू के एग्ज़ाम के लिए आज आप लोग को क्या क्या प्रिपेयर करके जाना है, यानी कि क्या क्या तैयारी करके जाना है और कौन कौन से टॉपिक कंप्लीट करके जाना है, किस किस तरह रिवीजन करके जाना है। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं, उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है ना कि आज के इस वीडियो में जो हम लोग टेंथ क्लास के रोशनी के बुक का जो टोटल पच्चीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं ना, टॉप पच्चीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इसका पीडीएफ आप लोग को फ्री में टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल फ्री, एक भी पैसा आप लोग का खर्च नहीं होने वाला है, एकदम फ्री में टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो अगर आप लोग टेलीग्राम पर जुड़े हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग आराम से डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल का नाम Gyapan academy ऑफिशियल है, जुड़ जाए। या फिर अगर आप लोग को ढूंढने में दिक्कत हो रहा है तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है टेलीग्राम चैनल का, आप लोग आसानी से जुड़ जाइए और वहाँ से आप लोग को ये जो टॉप 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कंप्लीट कराने वाली हूँ, इसका पीडीएफ फ्री में मिल जाएगा, ठीक है ना। और प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आज के इस वीडियो को पूरा देखिए, एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को मिस नहीं करना है। ये टोटल 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए वीडियो को, ठीक है ना। और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। So now without any delay let's go to start. तो फाइनली यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। देखिए लिखा हुआ है class tenth Urdu Roshni book must VVI objective question, ठीक है ना। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर बार ये रिपीट होता है क्वेश्चन, तो हर एक क्वेश्चन को ध्यान से सुनना है, समझना है और उसको सबसे पहले अपने हिसाब से आंसर देना है, और तब मैं सही आंसर बताऊंगी तो आप लोग को मिलाना है।
कि आप लोगों का कितना क्वेश्चन सही हुआ है। चलिए देखते हैं कि आप लोग 25 क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही कर पाते हैं। और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को याद हो जाना चाहिए, कमांड होना चाहिए। देखिए सबसे पहला सवाल है कि अफसाना सेकेंड हैंड के अफसाना निगार कौन है, यानी कि सेकेंड हैंड नाम का जो कहानी है इसके लिखने वाले कौन है, कहानीकार कौन है। ऑप्शन ए में है हरि मोहन झा, बी में है वैक्यूम मोहम्मद बशीर, सी में है इंदिरा गोस्वामी और डी में है महाश्वेता देवी। सही जवाब सबसे पहला क्वेश्चन का होगा option number B, Vaikom Muhammad Basheer is the correct answer. Second hand नाम के इस अफसाना के राइटर कौन है, लेखक, तो वैक्यूम मोहम्मद बशीर है। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, आप लोग मन में ही सोच लीजिए इसका सही जवाब क्या होगा। सवाल है कि वात्रक नदी किस किस यहाँ पर रहेगा, किस सूबे में वाक़ई है, यानी कि वात्रक नदी जो है ना किस राज्य में स्थापित है, यानी कि किस राज्य में स्थित है, तो आप लोग को बताना है। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। ऑप्शन ए में है पंजाब, बी में है कश्मीर, सी में है महाराष्ट्र और डी में है गुजरात। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option number D, Gujarat is the correct answer. I hope आप लोग डी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन है कि कर्नाटक की ज़ुबान क्या है। कौन नहीं जानता है कर्नाटक की ज़ुबान है कन्नड़, यानी कि कन्नड़ भाषा बोली जाती है कर्नाटक में। तो option number A is the correct answer. Question number four है कि केतु किस जुर्म में जेल जाता है। ऑप्शन ए में है चोरी के जुर्म में, बी में है शराबनोशी के जुर्म में, सी में है जिना के जुर्म में और डी में है जंगल काटने के जुर्म में। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जंगल काटने के जुर्म में केतु जो है ना वो जेल जाता है। ये हर एक चैप्टर में आप लोग को पढ़ाई भी हूँ, हर एक कहानी को। अगर आप चैप्टर पढ़े हैं तो हर एक क्वेश्चन का आंसर यूं चुटकियों में दे सकते हैं। और ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ये सारा पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि आसाम में कौन ज़ुबान बोली जाती है। कौन नहीं जानता है, आसाम में आसामी भाषा बोली जाती है, यानी कि आसामी ज़ुबान। तो ऑप्शन नंबर बी देखिए इसमें आसामी लिखा है ना, तो इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि पिशाची अपभ्रंश से कौन ज़ुबान निकली है। तो पिशाची अपभ्रंश से पंजाबी ज़ुबान निकली हुई है, यानी कि पंजाबी भाषा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बारिश की एक सुबह किसकी तख्लीक है। तो बारिश की ये जो एक सुबह है, बारिश की एक सुबह, ये तख्लीक है, यानी कि जिसके द्वारा लिखा गया है उनका नाम है सीताकांत महापात्रा। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, आठवां सवाल आप लोग के स्क्रीन के ऊपर है कि शामिल निसाब नज़्म वह मुलाकात किस ज़ुबान की नज़्म है। तो वह मुलाकात ये जो नज़्म है कविता, ये जो है याद रखिएगा। ऑप्शन ए में है तमिल, बी में मलयालम, सी में है मराठी और डी में है उड़िया। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी मलयालम, यानी कि वह मुलाकात नाम का नज़्म जो है ये कविता, ये मलयालम ज़ुबान का नज़्म है, यानी कि मलयालम भाषा की नज़्म है, कविता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि अफसाना अर्जुन किस ज़ुबान की कहानी है। तो जो कहानी है अर्जुन, ये अर्जुन नाम की कहानी आपको याद रखना है बंगला ज़ुबान की कहानी, यानी कि बंगला भाषा की। तो ऑप्शन नंबर डी इसको धीरे से टिक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर दस पर हम लोग आ चुके हैं। देखिए अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो बहुत गलत बात है। इतना इंपॉर्टेंट 25 मस्ट वीवीआई टॉप 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ।
इसी बात पर लाइक तो बनता है। फटाफट वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, क्योंकि इसी में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे रोशनी के बुक से। ठीक है, दसवां सवाल का जवाब दीजिए। लाइक शेयर कर दिए होंगे I hope, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए। लाइक तो कर दिए होंगे, शेयर जितना ज़्यादा हो सके कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर दस है कि तेलुगु की सूबा किस सूबा, यहाँ पर किस रहेगा, तेलुगु किस सूबा की ज़ुबान है, यानी कि तेलुगु भाषा जो है ना, ये ज़ुबान किस राज्य में बोली जाती है। तो आप लोग जानते हैं तेलुगु मतलब कि आंध्र प्रदेश में बोली जाती है। Option number B is the correct answer. और तेलंगाना भी अलग हो गया आंध्र प्रदेश से, तो तेलुगु ज़ुबान ये जो भाषा है ये आंध्र प्रदेश में बोली जाती है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 पर हम लोग आ चुके हैं। आप लोग फटाफट लाइक शेयर ज़रूर करें, इसमें आप लोगों को भूलना नहीं है, चूक भी नहीं करना है। आप लोग जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर करें। क्वेश्चन नंबर 11 है कि सोमेश्वर तरादोई का कौन था। तो सोमेश्वर जो था वो तरादोई का भाई था ना, जो कि आया था तरादोई के घर पे। तो option number A is the correct answer, भाई लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि हरिमोहन झा, यहाँ पर झा रहेगा, हरिमोहन झा का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि हरिमोहन झा का कौन सा कहानी हम लोगों के सिलेबस में है। ऑप्शन ए में है अर्जुन, बी में है वात्रक के किनारे, सी में अंग्रेजिया बाबू और डी में है खाली संदूक। और इसका सही जवाब होगा option number C, Angreziya Babu is the correct answer. यही है हरिमोहन झा का कहानी यानी कि अफसाना। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि अमृता प्रीतम किस जुबान की शायरा है, यानी कि अमृता प्रीतम जो है ये किस भाषा की शायरा है। ऑप्शन ए में है मराठी, बी में है पंजाबी, सी में है हिंदी और डी में है गुजराती। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, पंजाबी ज़ुबान की ये शायरा है। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि उर्दू किस तहजीब की ज़ुबान है। तो आप लोग को पता होना चाहिए कि मुश्तरका तहजीब की ज़ुबान है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही जवाब। याद रखिएगा सारा ये पच्चीस का पच्चीस मस्ट भी भी आई है, एक भी क्वेश्चन पर आप लोगों को मिस नहीं करना है, सारा क्वेश्चन पर आपका कमांड होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, गोपीनाथ क्या था? ऑप्शन ए में है अखबार का मुदीर, बी में है शायर, सी में अफसाना निगार और डी में है मुअल्लिम। मुअल्लिम तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अखबार का मुदीर था। ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है और मात्र दोस्त और मात्र दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो बस आप लोग को जुड़े रहना है, पूरा देखिए और एक भी ऑब्जेक्टिव मिस मत कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि वात्रक के किनारे किस ज़बान की कहानी है, यहाँ पर किस रहेगा, किस ज़बान की कहानी है, यानी कि वात्रक के किनारे ये जो कहानी है, ये अफसाना, ये किस भाषा का अफसाना है। ऑप्शन ए में है आसामी, बी में है बंगला, सी में है गुजराती और डी में है मलयालम। तो इसका सही जवाब option number C is the correct answer, ये एक गुजराती कहानी है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि बंगला ज़बान किस सूबे में बोली जाती है। तो बंगला ज़बान ये जो भाषा है ना बोली जाती है, कौन नहीं जानता है, बंगाल में बोली जाती है, तो ऑप्शन नंबर बी बंगाल लगा दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है कि राम हलदर और विशाल महतो किस अफसाने के किरदार हैं, किस कहानी के कैरेक्टर है राम हलदर और विशाल महतो। तो आप लोग जानते हैं वो अफसाना का नाम है अर्जुन। अर्जुन नाम के इस कहानी के कैरेक्टर है राम हल्दर और विशाल महतो, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 19 की दर्ज ज़ैल में सीताकांत महापात्रा की नज़्म कौन है? सीताकांत महापात्रा की नज़्म यानी कि कविता का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है बारिश की एक सुबह, बी में है दिए, सी में है वह मुलाकात और डी में है वारिस शाह से। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, बारिश की एक सुबह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 पर हम लोग आ चुके हैं। नज्म दिए किस शायर की तख्लीक है? ऑप्शन ए में है अरुण कोल्हटकर, बी में है अमृता प्रीतम, सी में है इंदिरा गोस्वामी और डी में है के सच्चिदानंद। तो इसका सही जवाब होगा option number A, Arun Kolhatkar is the correct answer. इन्हीं का नज्म यानी कि कविता है दिए। क्वेश्चन नंबर 21 है कि हिंदुस्तानी लिसानी एतबार से कैसा मुल्क है? तो हिंदुस्तानी ये जो लिसानी एतबार से मुल्क है वो एक कसीर लिसानी है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 22 है कि नज्म वारिस शाह से किसकी तख्लीक है, यानी कि इसको किसने लिखा है, किसका ये क्रिएशन है? तो इसका सही जवाब होगा option number B, Amrita Pritam, यानी कि अमृता प्रीतम का लिखा हुआ है ये नज्म वारिस शाह से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 है कि तरादोई किस अफसाना का किरदार है? तरा जो तरादोई जो है ना ये किस कहानी का कैरेक्टर है? तो कौन नहीं जानता है, ये खाली संदूक नाम के कहानी की कैरेक्टर है तरादोई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 है कि अफसाना अंग्रेजिया बाबू की ज़बान में है। अंग्रेजिया बाबू नाम का जो अफसाना है ये कहानी, ये एक मैथिली ज़ुबान की कहानी है, यानी कि मैथिली भाषा में ये लिखी गई है। तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए। अब लास्ट क्वेश्चन 25 नंबर सवाल है कि वात्रक क्या है? ऑप्शन ए में है पहाड़, बी में है दरख्त, सी में है गांव और डी में है नदी। तो इसका सही जवाब तो डायरेक्ट दिख जा रहा है, option number D is the correct answer, यानी कि वात्रक एक नदी है। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास टेंथ के रोशनी बुक का टोटल टॉप 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। जी हाँ, अगर आप लोग वीडियो को देखते देखते यहाँ तक पहुँच चुके हैं तो समझिए कि कल का जो उर्दू का एग्ज़ाम होने वाला है और उसमें जो रोशनी बुक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे उस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आप लोग बिल्कुल तैयार हैं। बी रेडी, तैयार हो जाइए कल के एग्ज़ाम के लिए, ठीक है ना। एकदम ज़बरदस्त जाएगा। जो भी 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ ना आज के इस वीडियो में, इन्हीं क्वेश्चन में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को जो कुछ भी आज के इस वीडियो में मैं समझाई वो समझ में आया होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक फटाफट करें। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।